है फ्रेंड्स तो कल मैंने आपको सल्मान खान के चुलबुल पांडे से रिलेटेड यही अपडेट दी थी के सल्मान खान अब हमें सिंगाम अगेन फिल्म में किसी भी तरीके का कैमियो रोल करते वे नजर नहीं आएगे जिसके पीछे की पूरी के पूरी रीजन यानि के कम् हिसाब से आजे दोगन रोही चेटी की तरफ से ये डिसीजन लिया गया था कि वो लोग इस फिल्म के सेंसर से जाने से पहले 14 तारीक के उस दिन को इस फिल्म की कैमियो को शूट करकर रेडी कर लेगे लेकिन फिर क्या था आज एक काफी बड़ी ब्रेकिंग निउस पिंक वल्यावलों की तरफ से ब्रेक करते वे यही बात कंफर्म की गई है कि सल्मान खान एजए चुलबुल पांडे सिंगम अगेन के युनिवर्स में जादा टाइम बात नहीं बलकि इसी फिल्म से नजर आने वाले है वो भी इस फिल्म के पोस्ट कर्डिट सिन में जिसके उनिवर्स को अगर कनेक्शन करवाना है तो मल्टी वर्स वाली सिच्वेशन ही आईगी लेकिन खैर रोही चेटी और उनका दिमाग जिन्हों ने एक अच्छी घासी थी तगड़ी फिल्म जैसी क मैंने कहा उसका पता हमें फिल्म थेटर में जाकर के देखने के बाद ही पत चल गई थी कि सल्मान खान का कैमियो नहीं होगा लेकिन आज इस न्यूज ने तो पूरी तरीके से हिला डाला वाला हिसाब में definitely फैंस को हिला करके रख दिया है क्यूंकि आज इस फिल्म के उस कैमियो को शूट किया जा रहा है जी हां सल्मान खान का वो कैमियो आज शूट करकर वो लोग पूरी तरीके से इस फिल्म के पोस्ट कर्डिट सिन को रेडी कर लेगे यानि हो सकता है कि सलमान खान भी अपने कैमियो को देने के लिए काफी जादा इंट्रेस्टेट है जिने शायद से अब दबंग के युनिवर्स को भी लेकर के बहुत बड़ी उमीदे न करके तो फिलाल नहीं लगता कि उनके उस सोलो फिल्म को बनाया जाएगा तो क्या ऐसा हो सकता है कि उस फिल्म के आइडिया को सीधे-सीधे घुमा करके सल्लू भाई यानि कि चुर्बल पांडे के कैक्टर को दे दिया गया अब कमेंड में लिकर बताओ और हाँ यह ब्रेक फिला जवाब कैमियो को देखे गी जिसमें सबसे ज़्यादा बड़ी उमीद मेरी अगर कैमियो को लेकर के बनी पड़ी है तो वो है बेबी जॉन फिल्म बाकी देखते है कि सिंगम में कैमियो को किस तरीके से पिच्चराइज किया जाता है क्योंकि इसके बाद जब इस के पूरी फिल्म को पहले सेंसर बोड में भेज दिया जाएगा जिसके बात जाकर के इस पोशन को अलक से मेकर्स ने डिसाइड कर लिया है कि वो लोग सेंसर बोड को सब्मिट करेगे ताकि ये सिन यानि के ये माहौल जिस भी तरीकी का रोही छटी बना रहे है लोगों के बीच बिल्कुल भी लीक ना हो लेकिन अब खबर तो ब्रेक हो गई है जिसे लेकर के आपकी क्या राया बनती है जैसी कि मैंने कहा वो आप मुझे कमेंड में लिक कर बताईएगा क्योंकि वक्त है मेरी तरफ से इस वीडियो को यहीं पर दी एंड करने का बाकी मैं हूँ अजीज लाइक शेयर सब्सक्राइब भूलना मत मिलंगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में तिल देन बाई